अब हम जो जीव होते हैं उन जीवों के जो विशिष्ट क्रियाएं होती हैं कुछ जीवों में, उन विशिष्ट क्रियाओं के बारे में पढ़ेंगे। देखिए सबसे पहले आती है स्टारफिश, तारा मछली। यहाँ तारा मछली, इसके बारे में बताया गया है कि इसका ये भोजन कैसे ग्रहण करती है। तो ये कै, कैसे जीवों का भोजन करती है, जिनका जो कवच होता है यानी कि चारों तरफ का आवरण है वो कैल्शियम कार्बोनेट एक कठोर पदार्थ होता है उसका बना होता है। तो इसके भोज्य पदार्थ क्या हो गए? कैल्शियम कार्बोनेट के कवच वाले जंतु, क्योंकि इनका जो चारों तरफ का आवरण होता है वो कठोर होता है। किसके कारण? कैल्शियम कार्बोनेट के कारण। और ऐसे जीवों को जो स्टारफिश होती है वो भोजन के रूप में ग्रहण करती है। अब ये क्या करती है? सबसे पहले उनका कवच खोलती है। फर्स्ट स्टेप में ये क्या करेगी? उनका कवच खोला जाएगा। फिर अपने मुख के द्वारा, अपने मुख जो इसका जो मुंह होता है उससे जो स्टमक होता है, आमाशय होता है, उसको बाहर निकालती है। तो सेकंड स्टेप में क्या करेगी? अपना आमाशय बाहर करेगी और फिर उस जीव के जो कोमल भाग होते हैं उनको भोजन के रूप में ग्रहण करेगी, को ग्रहण करती है।
तो इस तरीके से जो स्टारफिश होती है उसकी स्पेशलिटी हो गई कि वो क्या करेगी, जिन जीवों के चारों तरफ कठोर कवच पाया जाता है, जो किसका बना है, कैल्शियम कार्बोनेट का, जो कठोर कवच वाले जंतु होते हैं उनको भोजन के रूप में ग्रहण करती है। और क्या करेगी, सबसे पहले तो उनका कवच खोलेगी, उसके बाद अपना जो आमाशय होता है उसको बाहर निकालेगी, और कवच खोलने के बाद उन जीवों के जो सॉफ्ट ऑर्गन्स होते हैं अंदर उनको भोजन के रूप में ग्रहण करती है। तो ये आपके बुक में दिया हुआ है इसका स्टारफिश का कि वो कैसे भोजन ग्रहण करती है। और अब उसने क्या किया, कोमल भागों को ग्रहण कर लिया। अब क्या करेगी, ये तीसरा स्टेप हो गया। फोर्थ स्टेप में फिर इनका धीरे धीरे पाचन होता रहता है, धीरे धीरे ये पदार्थ पचित हो जाते हैं। तो इस तरीके से स्टारफिश में होता है। एक और विशिष्ट क्रिया दी हुई है आमाशय की। कभी कभी क्या होता है कि जब हम खाना खाते हैं या फिर जल्दी जल्दी खाते हैं तो, और भोजन को बिना चबाए जल्दी जल्दी खाते हैं, तो कई बार हमें खांसी आती है, कई बार छींकें भी आ जाती हैं और ऐसा लगता है दम घुटने लगता है। तो वो किस वजह से होता है? वो इसलिए होता है क्योंकि हम भोजन ग्रहण कर रहे हैं तो वो भोजन नली और सांस की नली दोनों बिल्कुल साथ साथ उपस्थित होती हैं, और जो सांस नली से वायु आ रही है कहाँ से आएगी, नाक से। नाक से जो सांस की नली होती है उसमें वायु श्वास नली से होती हुई नाक से आ रही है और वो श्वास नली से होते आए और वो कहाँ तक जाएगी, फेफड़ों तक, फेफड़ों तक जाती है। तो नाक से तो ग्रहण की जा रही है, पहले नाक, उसके बाद सांस नली में और फिर उसके बाद फेफड़ों तक जाती है। और ये जो सांस नली है ये क्या होती है, जो हमारी भोजन नली होती है उसके साथ साथ चलती है।
उसके क्या करती है, साथ साथ, यानी कि दोनों साथ साथ एक जगह पे प्रेजेंट होती हैं। अब ये जो सांस नली, जो ग्रसनी का जो पार्ट होता है, वहां पर क्या होता है, वायु मार्ग और भोजन मार्ग ये एक ही होता है। कहाँ पे? ग्रसनी वाले भाग में। जो ग्रसनी होती है वहां पे वायु जो हम सांस में ले रहे हैं वो और भोजन मार्ग ये एक ही होते हैं। यानी कि पहले तो वायु जा रही है नाक से सांस नली में, भोजन कर रहे हैं मुख से, और फिर वो ग्रसिका में जा रहा है, जो हमारी सांस नली है उसमें जा रहा है। लेकिन एक जो जहाँ पे मुख से जो संरचना निकलती है नली रूपी, उसको ग्रसनी बोलते हैं। वो आगे जाके, जैसे ये माउथ है, यहाँ पे ये जो संरचना है इसको ग्रसनी बोलते हैं। ये आगे जाके किस में बदल रही है? ग्रसिका में। ये किसको जोड़ रही है? ग्रसनी। ये मुख गुहा होती है, तो इस मुख गुहा और ग्रसिका इन दोनों को जोड़ने का काम कौन कर रही है? ग्रसनी कर रही है। तो यहाँ पे क्या होता है कि वायु मार्ग यानी कि जो हम सांस ले रहे हैं उस वायु के जाने का मार्ग और भोजन मार्ग एक ही होता है। लेकिन क्या होता है कि जब हम भोजन खाते हैं, उसको निगलते हैं, उस टाइम क्या होता है कि सांस की नली पे एक ढक्कन होता है, उससे उसको ढक दिया जाता है। इससे क्या होता है, भोजन सिर्फ ग्रसनी में ही जाता है। जो सांस की ये जो हमारी भोजन नली होती है इसमें जाता है। किस लिए? क्योंकि इसके अंदर एक वॉल प्रेजेंट होता है। वो वॉल क्या करेगा, वो जो भोजन को हम निगल रहे हैं, निगलते समय, भोजन को निगलते समय जो सांस नली है उसको बंद करेगा, श्वास नली को बंद कर देगा। और जब श्वास नली के ऊपर वो ढक्कन लग गया, दोनों नलियां साथ साथ होती हैं, ठीक है, वो दोनों नलियां साथ साथ हैं, लेकिन जब और और वायु आ रही है कहाँ से, नाक से, और फिर श्वास नली से, फिर फेफड़ों तक, और भोजन जा रहा है मुख गुहा से ग्रसनी, ग्रसिका और आमाशय तक। तो ये साथ साथ प्रेजेंट होते हैं। और जो ग्रसनी वाला पार्ट होता है, यहाँ पे जो वायु मार्ग और भोजन मार्ग दोनों एक ही होते हैं। तो ये क्या होगा, यहाँ पे जब भोजन जाना होगा मुख गुहा से ग्रसनी में जब भोजन जा रहा है तो वहां क्या होगा, भोजन निगलने के समय वहां पे एक वॉल प्रेजेंट होता है। वो क्या होता है, वो वॉल जब भोजन जा रहा है तो सांस की नली को बंद कर देता है, उसको ढक लेता है बहुत कम समय के लिए, उसको क्या करता है, ढक लेता है। जैसे भोजन निकलता है तो भोजन कहाँ जाएगा, ग्रसनी में चला जाएगा और फिर हम आसानी से सांस ले सकेंगे उसके बाद में। तो ये क्या होता है, भोजन निगलने के समय ढक्कन बंद हो जाता है, इसीलिए खाना जो है वो सिर्फ खाने की नली, जो भोजन नली होती है उसी में ही जाता है, श्वास नली में नहीं जाता है। और अगर कभी कभार श्वास नली में भोजन प्रवेश कर जाए, जो श्वास की नली होती है उसमें अगर भोजन एंटर करे तो क्या हो जाता है, हमें घुटन महसूस होती है, बहुत घुटन महसूस होती है, खांसी आती है, हिचकी आती है। ये किस कारण से होता है? क्योंकि कभी क्या होता है कि भोजन श्वास नली में प्रवेश कर जाता है, इस कारण से हमें घुटन महसूस होती है, खांसी आती है और हिचकी जैसी प्रोसेस होती है। वो किस कारण से? क्योंकि दोनों जो पाइप्स हैं वो साथ साथ प्रेजेंट होते हैं और जब भोजन आ रहा है तो ये दूसरे को बंद कर दिया जाता है एक ढक्कन के द्वारा, इसलिए भोजन जो है वो सिर्फ कहाँ जाता है, भोजन नली में ही जाता है और दूसरे इसमें श्वास नली में नहीं जाता है। और अगर श्वास नली में भोजन चला जाता है तो क्या होता है, हमें हिचकी आती है। इस तरीके से आमाशय में ये प्रोसेस एक विशेष क्रियाएं हैं ये, तो ये प्राणियों में पोषण की विशेष क्रियाएं, तो उन क्रियाओं के अंदर आता है कि भोजन किस तरीके से सिर्फ श्वास की नली में ही प्रवेश क्यों नहीं करता है, वो सिर्फ भोजन नली में ही प्रवेश क्यों करता है, तो ये उसके बारे में था। अब आगे और एक विशेष क्रियाएं आती हैं, दस्त या लूज मोशन। कभी कभार क्या होता है कि जब ये किस वजह से होता है, या तो अपच हो, पेट खराब होने से अपच हो, या फिर जब फूड पॉइजनिंग हो जाती है, जो भोजन की विषाक्तता हो जाती है, फूड पॉइजनिंग हो जाती है, तो या तो पेट में कुछ पाचन से संबंधित प्रॉब्लम हो जाए, या फिर फूड पॉइजनिंग हो जाए, भोजन जो है उसमें अगर कुछ संक्रमित तत्व या विषाक्त पदार्थ, जहरीले चीज़ें आ जाएं, इस वजह से हो जाते हैं जो हानि पहुंचाते हैं। इसके साथ ही अगर इन्फेक्शन हो जाए, संक्रमण हो जाए, तब क्या होता है, दस्त की प्रोसेस होती है कि या तो फूड पॉइजनिंग हो जाए या पेट खराब हो जाए या फिर इन्फेक्शन हो जाए, तो इस स्थिति में दस्त होते हैं। लेकिन ये इसमें मुख्य शरीर का प्रभावित अंग दस्त के समय, हमने पिछली कक्षाओं में जंतु कोशिका और पादप कोशिका में डिफरेंस पढ़ा था, अंतर पढ़ा था। तो हमने देखा था कि रिक्तिकाएं प्रेजेंट होती हैं पादप और जंतु दोनों कोशिकाओं में, लेकिन डिफरेंस क्या होता है कि जो पादप कोशिकाएं होती हैं उनके अंदर इन रिक्तिकाओं की जो आकृति होती है वो बड़ी होती है, और जो जंतु कोशिका होती है उसके अंदर छोटे छोटे गोलाकार संरचनाओं के रूप में रिक्तिकाएं उपस्थित होती हैं। तो ये पाई जाती हैं रिक्तिकाएं, और जब ये प्रोसेस होती है दस्त की तो शरीर का सबसे ज़्यादा प्रभावित अंग रिक्तिका होती है। और इसके लक्षण मुख्यतः कैसे प्रभावित करते हैं कि जब दस्त होते हैं तो शरीर से क्या होता है, जल की कमी हो जाती है, शरीर में जल की कमी हो जाती है। इसके साथ ही जो सॉल्ट्स होते हैं उनकी कमी हो जाती है, लवण। तो ये दस्त की जो मुख्य क्रिया होती है उसमें होता है कि अपच हो या फूड पॉइजनिंग हो या फिर इन्फेक्शन हो, उससे ये होता है। तो इस कारण से बार बार जो मल होता है वो बहुत ही पतला निकलता है, और इसके लिए प्रभावित अंग कौन सा है, रिक्तिका। और शरीर में ये कैसे इफेक्ट करता है, जल की कमी हो जाएगी और सॉल्ट्स की, लवणों की कमी हो जाएगी। इसके लिए उपाय क्या क्या कर सकते हैं हम, इसके लिए हम पानी में नमक और चीनी का घोल पी सकते हैं, या फिर जो ओ आर एस का घोल आता है उसको यूज ले सकते हैं। तो ये जीवों की विशिष्ट क्रियाएं दी गई हैं कि जीवों में कौन सी विशिष्ट क्रियाएं हैं। तो सबसे पहले तो हमने पढ़ा स्टारफिश, तारा मछली के बारे में, जो भोजन को कैसे ग्रहण करती है। ये क्या करेगी, भोज्य पदार्थ होंगे, कौन से भोज्य पदार्थ खाने में काम में लेती है, जिनके चारों तरफ का आवरण कठोर होता है, ऐसे जीव इसका भोज्य पदार्थ होते हैं।
ऐसे जीवों को ये भोज्य पदार्थ के रूप में यूज लेती है। तो इन जंतुओं को ग्रहण करती है। फिर क्या करेगी, जब भोजन के प्रोसेस होगी इनका कवच खोला जाएगा सबसे पहले, कठोर कवच। इसके बाद ये क्या करेगी, अपना जो मुंह होता है उस मुख से अंदर से जो आमाशय है उसे बाहर निकालेगी। किसके लिए? भोजन ग्रहण करने के लिए। तो आमाशय को बाहर निकाला, अब कवच खोल लिया पहले ही, और उसके जो अंदर जीव के जो पार्ट्स उपस्थित होते हैं, उसके जो सभी भाग उपस्थित होते हैं, उन सभी भागों को खाती है। बाहर कठोर आवरण है जो उनकी सुरक्षा के लिए है, लेकिन अंदर के जो पार्ट्स हैं वो बहुत सॉफ्ट हैं, उन भागों को ये खाती है और फिर धीरे धीरे उनका पाचन होता रहता है। इसके बाद दूसरी प्रोसेस आती है कि भोजन श्वास नली में क्यों नहीं जाता, सिर्फ भोजन नली में ही क्यों जाता है, वो पढ़ा हमने। क्यों? क्योंकि जो ये दोनों नलियाँ होती हैं अलग अलग हैं पर एक साथ प्रेजेंट होती हैं। हमें या फिर इस ऐसे भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि हमें घुटन या खांसी कभी कभी भोजन करते टाइम महसूस होती है, क्यों? तो वो क्यों होती है? क्योंकि भोजन कभी कभी श्वास नली में चला जाता है, तब ये प्रोसेस होती है। क्योंकि श्वास नली में सांस आ रहा है नाक से और वो भी फेफड़ों तक जाएगा, और भोजन जो है वो मुख से ग्रसनी ग्रसिका में होता हुआ आमाशय तक जाएगा। तो दोनों नलियां क्या करती हैं, साथ साथ चलती हैं। सांस नली भी इसके साथ चलती है, ग्रसिका या जो भोजन नली होती है उसके साथ साथ चलती है, ये दोनों साथ साथ प्रेजेंट होती हैं। और जो ग्रसनी है, ग्रसनी वाला जो पार्ट होता है, यहाँ पे वायु मार्ग और भोजन मार्ग ये दोनों एक ही होते हैं। और जब भोजन निगला जाता है उस टाइम क्या होता है कि जो सांस नली होती है उसको एक ढक्कन से ढक दिया जाता है, जिसको एक वाल्व भी बोलते हैं हम। उस वाल्व से क्या किया जाता है, श्वास नली को बंद कर दिया जाता है। और जब श्वास नली बंद होती है तो भोजन दूसरी जो भोजन नली है उसी के अंदर जाता है। और अगर कभी भोजन श्वास नली भोजन नली में ना जाके वो श्वास नली में चल जाता है तो हमें घुटन, खांसी या फिर हिचकी जैसी क्रियाएं होती हैं। उसके बाद हमने दस्त के बारे में पढ़ा, यानी कि जब कभी कभी ऐसे होता है कि शरीर की क्रियाएं जब ठीक रूप से नहीं होती हैं, सही रूप से नहीं चलती हैं, तो जो मल है वो बार बार आता है और पतले पानी के रूप में निकलता है, बिल्कुल पतला निकलता है। तो वो किस वजह से होता है, उस घटना को क्या बोलते हैं, दस्त बोलते हैं। और वो किस वजह से हो सकता है, अगर अपच हो, पेट खराब हो, फूड पॉइजनिंग हो, यानी कि कई बार जो भोजन में कुछ अगर अपशिष्ट पदार्थ आ जाते हैं जो विषैले होते हैं, उस वजह से होता है। और इन्फेक्शन हो जाए या फिर इस वजह से होता है। और इससे सबसे ज़्यादा प्रभावित शरीर का अंग कौन सा है, वैक्यूल्स, रिक्तिकाएँ। रिक्तिकाएँ क्या होती हैं, सबसे ज़्यादा प्रभावित होती हैं।
और इससे शरीर पर क्या प्रभाव पड़ता है? शरीर में जल की कमी हो जाती है और लवणों की कमी हो जाती है। और इसका मेन उपाय क्या है? पानी में नमक प्लस चीनी का घोल और ओ आर एस घोल, ये इसके उपाय हैं कि इससे बचने के लिए हमें उपाय कर सकते हैं। तो ये हमने जीवों में जो प्राणियों में पोषण था उसमें कुछ विशिष्ट क्रियाएं थी, उनके बारे में हमने विस्तार से पढ़ा। अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आते हैं तो कमेंट और लाइक करके हमें अप्रिशिएट करें और टॉपिक से रिलेटेड किसी भी क्वेश्चन को आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। यहाँ आपको हर क्वेश्चन का रिप्लाई दिया जाएगा। और हमारे वीडियोस को रेगुलर पाने के लिए इंटरनेट पढ़ाई को सब्सक्राइब करें और इस क्वालिटी एजुकेशन के मिशन को पूरा करने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा विद्यार्थियों तक पहुँचाने के लिए व्हाट्सएप एंड फेसबुक पर शेयर करके हमारा साथ दें।